हेलो, नमस्कार, वन्नकम, सत श्री अकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही channel Magnet Brains IIT JEE and NEET में। मेरा नाम है सत्यम शर्मा और हम पढ़ रहे हैं motion in one dimension. आज के लेक्चर में हमें क्या पढ़ना है? आज के लेक्चर में हमें एक बहुत छोटा सा टॉपिक पढ़ना है, motion upon an inclined plane. इसमें हमें एक कंसेप्ट है जो इंपॉर्टेंट है, जिसे हमें जान लेना चाहिए कि अगर उससे क्वेश्चन बन जाता है, अगर बन जाता है तो हमें वो क्वेश्चन बिल्कुल क्लिक करना चाहिए कि हाँ भाई एक छोटा सा लेक्चर सर ने बताया था जिसमें हमने वो टॉपिक, हमने वो कंसेप्ट पढ़ा था, तो यहां से ये क्वेश्चन हम हिला देंगे, बना देंगे, ध्वस्त कर देंगे, ठीक है ना। छोटा सा लेक्चर होने वाला है, टेंशन बिल्कुल नहीं लेंगे। Motion upon an inclined plane पर ये लेक्चर है, motion in one dimension का ये क्या है भाई, छोटा सा टॉपिक है। आपको पता है ये NEET का बेस मॉड्यूल है, जहां पर हम आपका बेस NEET की प्रिपरेशन के लिए बहुत स्ट्रॉन्ग कराना चाहते हैं, इसलिए हम आपको टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन वीडियोस देते हैं, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम देते हैं, जिसमें एक पीडीएफ अटैच होती है जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस पीडीएफ को डाउनलोड करके आपको उसको सॉल्व करना है, बन जाएगा तो वेल एंड गुड, नहीं बनेगा तो उस डीपीपी का वीडियो सोल्यूशन भी आपके सामने आता है। फिर चैप्टर वाइज एमसीक्यूज होते हैं, पीवाईक्यूज आपको दिए जाते हैं, डाउट सॉल्विंग सेशन आपके होते हैं, वीकली टेस्ट पेपर आपको दिए जाएंगे। अच्छा, डाउट सेशन में आप जो डाउट पूछना चाहते हो वो डाउट आप दे, दोगे हमें कैसे? जो लेक्चर आपके सामने आता है उसके डिस्क्रिप्शन में नीचे जब आप जाओगे तो आस्क योर डाउट का एक लिंक होता है, ask your doubt, ask your doubt पर जाके आप अपना जो क्वेश्चन है वो अपलोड कर सकते हो, वो हमें रिसीव हो जाएगा और उसका सोल्यूशन हम आपको संडे को लाइव सेशन में दे देंगे, है ना। आप जैसे जैसे एग्जाम अप्रोच होने लग जाएगा हम आपका chapter wise one shot revision भी करा देंगे और ऑनलाइन जो टेस्ट सीरीज आपको प्रोवाइड कराई जा रही है उसमें आप ये चेक कर सकते हैं कि आपकी जो तैयारी है वो टू द पॉइंट चल रही है या नहीं, ऑन द पॉइंट या बोलते हैं ऑन पॉइंट चल रही है कि नहीं, ठीक है, ओके। चलो स्टार्ट करते हैं आज के, आज के लेक्चर को। हमको मोशन अंडर ग्रेविटी और Inclined Plane पढ़ना है बस, और उसके बाद कुछ रिलेटेड क्वेश्चंस करना है, उससे जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट निकल कर आएंगे वो मैं आपको दे दूंगा, बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत आपको नहीं है। तो चलिए, motion under gravity on an inclined plane, ठीक, on an inclined plane, any plane inclined to the horizontal, कोई भी ऐसा प्लेन जो हॉरिजॉन्टल से इंक्लाइंड होगा एट सम डेफिनेट एंगल, किसी डेफिनेट एंगल पर, is said to be an inclined plane at the corresponding and the corresponding angle is known as the angle of inclination और सिंपली इंक्लिनेशन, ठीक है ना, सिंपल सी बात है। यहां पर आप देख रहे हो कि ये जो हॉरिजॉन्टल लेवल है इसको आप क्या बोलते हो, ये जो है आपका ये हॉरिजॉन्टल लेवल है। इस हॉरिजॉन्टल लेवल से जो आप एक ऐसा प्लेन बना रहे हो जो किसी एंगल पर है हॉरिजॉन्टल से, उसको आप क्या बोलते हो, Inclined Plane बोलते हो, और इस थीटा को आप क्या बोलते हो, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन बोलते हो। बात समझ में आई? हाँ सर समझ में आ गई। चलिए, तो इससे रिलेटेड सबसे पहला एक क्वेश्चन है जिससे हम कंसेप्ट को समझेंगे और वो क्या है जरा देखेंगे। Show that the velocity acquired by a particle in sliding down an inclined plane is same as that acquired by the particle falling freely from rest through a distance equal to the height of the inclined plane. इसके लिए मुझे चाहिए सबसे पहले एक inclined plane. तो लो भाई inclined plane बनाता हूं मैं, inclined plane, inclined plane, inclined plane, ये लो। अरे ये कैसा inclined plane है सर, ये कैसा inclined plane है? हाँ ये बढ़िया inclined plane, ठीक है, ये Inclined Plane मैंने आपका बना दिया। अब यहां पर एक बॉल रख देता हूं जाकर मैं, या स्टोन है, स्टोन बोला है ना, पार्टिकल बोला है, कुछ भी ले लो, एक स्टोन ले लेता हूँ या एक बॉल ले लेता हूँ, जो आपको मानना हो। बॉल यहाँ पर रखिए और एक बॉल यहाँ पर ले लेता हूँ, ठीक है ना, ठीक है। ये जो Inclined plane है, मान लीजिए ये थीटा पर इंक्लाइंड है, है ना, इसको जो डिस्प्लेसमेंट शो करना है नीचे आने के लिए वो कितना होगा, एस होगा। और ये जो हाइट है ये कितनी है, वर्टिकल हाइट एच है। क्या है ये वर्टिकल हाइट, एच है। तो आप बोल सकते हो यहाँ से साफ साफ बात, साफ साफ बोल सकते हो क्या सर, थोड़ा सा इसको हम, ठीक है ओके, हम इसको बोल सकते हैं sine theta is equals to perpendicular upon hypotenuse, यानी कि एच बाय एस। ये बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? बिल्कुल बोल सकते हैं, ओके। अच्छा, यहां पर हमको अंडर द ग्रेविटी सारी चीजें देखनी है। हमें जानते हैं पहले हम इस केस को देखेंगे जब बॉल लुढ़क कर नीचे जाएगी Inclined plane पे, तो इसका, इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या है, जीरो है। डिस्प्लेसमेंट इसको कितना दिखाना है, एस दिखाना है। जब ये बॉल नीचे आ जाएगी, जब ये बॉल यहाँ पहुंच जाएगी, जब ये बॉल यहाँ पहुंच जाएगी तो इसकी वेलोसिटी क्या होगी, इसकी वेलोसिटी होगी we one. मान लीजिए इसकी वेलोसिटी हो गई है we one, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर एक इक्वेशन लगाएंगे, प्यारी सी इक्वेशन आपको पता है, v square is equal to U square plus two A S. अच्छा, एक चीज मैं आपको बता दूं कि साइन कन्वेंशन में यहाँ थोड़े से चेंज करने वाला हूं। क्यों? क्योंकि भाई Inclined plane का क्वेश्चन है ना, इस डायरेक्शन को मैं पॉजिटिव ले रहा हूं। अब इस डायरेक्शन में चाहे डिस्प्लेसमेंट हो, चाहे एक्सेलरेशन का कंपोनेंट हो, सब कुछ क्या लूंगा मैं, इस डायरेक्शन में पॉजिटिव लूंगा। आई मेरी बात समझ में? हाँ सर, ओके। एक चीज देखिएगा, एक चीज देखिएगा भाई, इस पर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन लग रहा है नीचे की तरफ, इस बॉल पर या स्टोन पर नीचे की तरफ ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन लग रहा है, लग रहा है जी, ठीक है ना। इसके दो कंपोनेंट होंगे, एक कंपोनेंट होगा अलोंग द Inclined plane, एक कंपोनेंट होगा इसका अलोंग द Inclined plane, और एक कंपोनेंट होगा इसका perpendicular to the inclined plane. होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा सर। रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर्स पढ़ा है ना, रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर पढ़ा है ना, तो अगर ये एक जी है आपको दिया हुआ है, इसकी डायरेक्शन नीचे की तरफ है, तो एक कंपोनेंट इसका अलोंग द Inclined plane जाएगा और एक perpendicular to the inclined plane जाएगा। थीटा की बात करें तो ये थीटा है, ये थीटा है, ये 90 माइनस थीटा है, ये 90 है, ये 90 माइनस थीटा हो जाएगा, है ना, और ये वापस क्या हो जाएगा, थीटा हो जाएगा, ठीक है ना। तो अगर ये g है तो this is g cos theta and this is, this is g sine theta. तो आप देख सकते हो कि जिस डायरेक्शन में हमारा मोशन हो रहा है, जिस डायरेक्शन में हमारी बॉल का मोशन हो रहा है, उस डायरेक्शन में g का कंपोनेंट कौन सा आ रहा है, g sin theta. कौन सा कंपोनेंट आ रहा है, g sin theta. तो हम यहां साफ साफ बोल देते हैं कि s की वैल्यू क्या है भाई, s की वैल्यू क्या है, s की वैल्यू है s के बराबर, और ये पॉजिटिव का s है क्योंकि इस डायरेक्शन में हम पॉजिटिव ले रहे हैं चीजों को, ठीक है। U की वैल्यू क्या है, u की वैल्यू है जीरो, a की वैल्यू क्या है, positive of g sine theta, positive of g sine theta, है ना। और v की वैल्यू क्या हो जाएगी, v की वैल्यू हो जाएगी v1। तो चलिए निकालते हैं भाई, v1 का square is equals to initial velocity है जीरो, इनिशियल वेलोसिटी है zero plus two times of g sine theta into S. अब मुझे छींक आ रही है, ऐसा लग रहा है फंस गई है। चलिए two g sine theta, two g होता है भाई, कभी कभी हो जाता है, क्या कर सकते हैं, two g sine theta into S. अच्छा ध्यान से देखो आप, साइन थीटा की वैल्यू कितनी है, h by S. Sine theta की वैल्यू कितनी है, एच बाय एस। तो हम बोल सकते हैं v one square is equal to two g sine theta की वैल्यू है h by S into S. S से ये एस क्या कर गया, कट गया। तो आप बोल सकते हो वी वन की वैल्यू कितनी आ गई, under root two g h. किसके लिए आई है ये वी वन की वैल्यू, किसके लिए आई है ये वी वन की वैल्यू, ये वी वन की वैल्यू आई है किसके लिए, Inclined plane पे जो बॉल लुढ़क कर नीचे जा रही है ना, जब वो लुढ़क कर यहां पहुंचेगी तो उसकी वेलोसिटी कितनी होगी, under root two g h. ठीक है ना। अब हमको ये शो करना है कि जब इसी बॉल को या इसी स्टोन को मैं यहां से ड्रॉप कर दूंगा, सीधे ड्रॉप कर दूंगा, तो आप बताइए यहां पर भी इनिशियल वेलोसिटी क्या होगी, जीरो। जब इसको मैं ड्रॉप कर दूंगा तो जब नीचे आकर बॉल आपको मिलेगी तो इसकी वेलोसिटी कितनी होगी, तो मैंने मान लिया भाई इसकी वेलोसिटी we to होगी। ऐसा मैंने मान लिया कि इसकी वेलोसिटी क्या होगी, we to होगी। ठीक है ना। सीधे सीधे इक्वेशन ऑफ मोशन लगाते हैं, दूसरे कलर से सॉल्व करता हूं इसको। आइए देखिएगा, इसमें ही मैंने लगाया v square v two square लिख देता हूं is equal to u square plus two a s. ठीक है ना। एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, एक्सेलरेशन की वैल्यू है माइनस जी, सीधा सीधा नीचे की तरफ माइनस जी है कि नहीं है, बिल्कुल है। डिस्प्लेसमेंट आपको कितना लेना है, h s, s is equals to h. क्या माइनस एच ले लूँ इसको, माइनस एच ले लूँ, नीचे के डायरेक्शन में आप एच को माइनस लोगे ना, नीचे के डायरेक्शन में ये डिस्प्लेसमेंट माइनस एच हो रहा है। ठीक है, और क्या इनिशियल वेलोसिटी क्या है इस केस में, जीरो है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, और v की वैल्यू कितनी हो गई है, we to हो गई है। चलिए वेरी गुड, तो v two square is equals to zero minus two times of minus g into minus h. ठीक है, तो v two square is equals to two times of g h. V two की वैल्यू कितनी आ गई, वी टू की वैल्यू आ गई under root two g h. क्या समझ में आया, क्या समझ में आया कि आप अपने बॉल को जब Inclined plane से छोड़ते हो लुढ़कने के लिए, है ना, तो वो लुढ़क कर जब नीचे आती है तो उसकी velocity under root two g h हो जाती है। और अगर उसी बॉल को मैं फ्री फॉल करा दूं, यानी कि छोड़ दूं, ड्रॉप कर दूं, और वो जब जमीन पर आएगी तो उसकी वेलोसिटी क्या होगी, रूट टू जी एच ही होगी। दोनों ही केस में क्या होने वाली है, रूट टू जी एच होने वाली है, क्योंकि यहां आपकी बॉल सिर्फ under the effect of gravitational force है, और ग्रेविटेशनल फोर्स एक कंजर्वेटिव फोर्स होता है। जब आप वर्क एनर्जी पावर में पहुंचोगे तो आपको समझ में आएगा कि जो आपका ग्रेविटेशनल फोर्स होता है वो एक कंजर्वेटिव फोर्स होता है। आई मेरी बात समझ में? कंजर्वेटिव फोर्स जो होता है उसके द्वारा गया, उसके द्वारा किया गया फोर्स जो होता है, उसके द्वारा किया गया जो वर्क डन होता है वो क्या होता है, इंडिपेंडेंट ऑफ पाथ होता है, पाथ पर डिपेंड नहीं करता। और दूसरी बात, यहां पर मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व्ड है। क्यों? क्योंकि यहां पर आपका जो स्टोन है या जो बॉल है वो सिर्फ और सिर्फ under the conservation, conservational force के अंदर है। अरे सर ये सब आपने पढ़ा दिया क्या? अरे नहीं यार, अभी नहीं पढ़ा है, ये जब आप सिक्स चैप्टर में पहुंचोगे ना, आपके एनसीईआरटी से सिक्स चैप्टर है वर्क एनर्जी एंड पावर, तो वहां पढ़ोगे कंजर्वेटिव फोर्स होते हैं, एक नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस होते हैं। जो कंजर्वेटिव फोर्सेस के द्वारा किया गया वर्क डन होता है वो पाथ इंडिपेंडेंट होता है, पाथ पर डिपेंड नहीं करता। और अगर आपके सिस्टम में सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस एग्जिस्ट करते हैं तो एनर्जी हमेशा, मैकेनिकल एनर्जी हमेशा कंजर्व्ड रहती है, है ना। यही क्वेश्चन मैं आपको जब आप वर्क एनर्जी पावर पढ़ोगे तो यही चीज मैं आपको वहां पर भी दिखाऊंगा, ठीक है ना। ओके, कोई बात नहीं, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अभी जो क्वेश्चन हमसे बोल रहा था वो हमने क्या कर दिया है, प्रूफ कर दिया है। चलो सेकंड पॉइंट देखते हैं इस क्वेश्चन का, क्या बोलना चाह रहा है। आओ, बोल रहा है find the time taken in sliding a particle down the whole length of the incline. Find the time taken in sliding a particle down the whole length of the incline. ठीक है, आइए सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट में बोल रहा है कितना टाइम लग रहा है, टाइम टेकन, टाइम टेकन निकालना है आपको। ठीक है भाई, तो हम लगाते हैं equation S is equals to U T plus half A T square along the inclined plane लगा रहे हैं, ठीक है ना। कितना डिस्प्लेसमेंट दिखाना है आपको, S इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, जीरो, इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, जीरो, एक्सेलरेशन किसके बराबर है, जी साइन थीटा के बराबर है। हाँ, कुछ गलत कहा क्या मैंने? नहीं सर, कुछ भी गलत नहीं कहा। चलिए, तो S is equal to half into G sine theta into T square, G sine theta into T का square, half into G sine theta into T का स्क्वायर। ठीक है, तो ये हो जाएगा two times of S, two times of S upon G sine theta, two times of S upon G sine theta is equals to T का square. This implies, this implies T is equals to under root two G, नहीं नहीं नहीं, under root, under root, under root क्या हो जाएगा, two S, two times of S upon G sine theta. अब क्योंकि स्क्वायर था तो यहाँ पर लगा देता हूँ रूट। यहाँ आ जाइए। अब हम जानते हैं कि जो साइन थीटा है एच बाय एस के बराबर है। किसके बराबर है? साइन थीटा जो है वो एच बाय एस के बराबर है, याद रखिएगा, एच बाय एस के बराबर है। ठीक है, तो हम लिख सकते हैं t is equals to under root twice of S upon G into, या हम एस को लिख लेते हैं, उल्टा कर लेते हैं क्योंकि हमको साइन स्क्वायर थीटा चाहिए। एस को हम क्या लिख सकते हैं, आओ जरा देखें। एस को हम लिख सकते हैं एच बाय साइन थीटा, है ना। एस को हम लिख सकते हैं एच बाय साइन थीटा, ठीक है। एस को हम लिख सकते हैं H by sine theta, two times of H upon G sine theta, एक और साइन थीटा आ जाएगा तो ये साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है ना। मैंने क्या कर दिया है, एस को लिख दिया है एच बाय साइन थीटा। क्यों लिख दिया है?
उसका एक रीजन है, अभी आपको पता चलेगा। चलो तो हम यहाँ से बोल सकते हैं कि t is equals to one upon sine theta, one upon sine theta under root two times of h upon g. बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? हाँ सर बोल सकते हैं। चलिए, तो इसका मतलब ये हो गया कि t is equals to under root two times of h upon g, one upon sine theta क्या बन जाएगा? कोसेक थीटा बन जाएगा। क्या बन जाएगा? कोसेक थीटा बन जाएगा। बस इसको हमको रूट से बाहर निकालना था ताकि हम थीटा के साथ टाइम का एक रिलेशन देख पाए। वो तो सर रूट के अंदर भी होता तो भी होता, हाँ बिल्कुल होता, कुछ गलत नहीं होता, लेकिन और सिंप्लीफाइड वर्जन में हम सिंप्लीफाइड वर्जन में हमने टाइम का रिलेशन थीटा के साथ, थीटा क्या है? एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है, बिल्कुल मत भूलिएगा। थीटा क्या है? एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन है, inclination, angle of inclination है। और क्या है भाई? T is the time. T वो कौन सा टाइम है जिस टाइम में आपकी बॉल या स्टोन लुढ़क कर आ जाए Inclined Plane के नीचे, ठीक है, ओके चलो वेरी गुड। यहां से मुझे एक चीज पता चली और वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, उसको मैं किस कलर से लिख दूं कि मजा आ जाए आपको। तो यहां पर हम नोट लिखते हैं, देखो नोट, और वो नोट क्या है? नोट ये है, ध्यान से सुनना, कि जो टाइम पीरियड है आप देख सकते हो, time period is directly proportional to cosec theta. Cosec theta. एक इंपॉर्टेंट बात आपको कोसेक थीटा के बारे में बताता हूं कि अगर आपका थीटा बढ़ता है ना तो कोसेक थीटा कम होने लगता है। आप देखिएगा, अगर आप थीटा बढ़ाते हो, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन बढ़ाओगे तो कोसेक थीटा कम होने लग जाएगा। इसका मतलब यह है कि जो टाइम है वो क्या होने लग जाएगा, कम होने लग जाएगा। अच्छा, मतलब ज्यादा बड़ा एंगल ऑफ इंक्लिनेशन तो उतना कम टाइम लगेगा नीचे आने में, उतना कम टाइम लगेगा नीचे आने में। अच्छा, अगर आपसे मैं क्वेश्चन पूछूं कि भाई एक Inclined Plane है ये 30 डिग्री का, एक, एक Inclined Plane है ये 45 डिग्री का, ठीक है ना, और एक Inclined Plane है ये, एक Inclined Plane है ये 60 डिग्री का, एक Inclined Plane है ये 60 डिग्री का, ठीक है ना। यहां पर जो टाइम लग रहा है उस टाइम को मैं बोल रहा हूं टी थर्टी, बॉल को नीचे आने में जो टाइम लग रहा है वो टी थर्टी है, यहाँ पे बॉल को जो नीचे आने में टाइम लग रहा है वो टी फोर्टी फाइव है, और यहाँ पर बॉल को जो नीचे आने में टाइम लग रहा है वो टी सिक्सटी है, ठीक है ना। तो बताओ कि कौन सा टाइम ज्यादा होगा। तो आपको पता है भाई कि थीटा अगर बड़ा होगा तो टाइम जो लगने वाला है बॉल को या स्टोन को ऊपर से नीचे आने में वो कम होगा। तो यहां पर हम साफ साफ मोटे मोटे अक्षरों में लिख सकते हैं, साफ साफ मोटे मोटे अक्षरों में लिख सकते हैं कि जो टाइम लग रहा है 30 डिग्री वाले इंक्लिनेशन वाले Inclined Plane पे, उस पे वो टाइम ज़्यादा होगा, उससे कम टाइम लगेगा 45 डिग्री में, और सबसे ज़्यादा कम टाइम लगने वाला है 60 डिग्री पे। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैंने आपको बता दी है, प्लीज़ इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। ये नोट बहुत इंपॉर्टेंट है, यही हमारे सबसे काम की चीज़ थी। प्लीज़ प्लीज़ इस आप ये मान लीजिए कि ये लेक्चर हमने इसी नोट पॉइंट के लिए लिया है बस, और कुछ नहीं। ये जो लेक्चर आपने हमने लिया है ये सिर्फ इस फॉर्मूले, ये फॉर्मूला है ना, ये ये इन सारी चीज़ों के कारण लिया है बस, और कुछ नहीं। और एक जो पिछला वाला क्वेश्चन हमने किया था ये, इतना समझ लीजिए, ठीक है ना, पक्का, बहुत बढ़िया। चलो आगे बढ़ते हैं और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, इसमें क्या होने वाला है। आओ भाई, एक क्वेश्चन है, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, सिर्फ मैं एक्स्ट्रा आपके लिए लेकर आया हूं कि आपकी थोड़ी समझ बढ़े Inclined Plane को लेकर। Ball one is release from the top of a smooth inclined plane, smooth inclined plane and at the same instant ball two is projected from the foot of the plane. अच्छा, एक बॉल वन है, इसको बॉल वन मान लो, इसको बॉल टू मान लो, ठीक है ना। With such a velocity that they meet half way up the inclined plane. अच्छा, ऐसा बोला गया है कि ये दोनों बॉल क्या कर रही हैं, half way up the inclined plane मिल रही हैं। मतलब ये डिस्टेंस कितनी है, एल बाई टू है, और ये डिस्टेंस कितनी है, एल बाई टू है। यहां पर आकर ये दोनों बॉल मिलती हैं, ठीक है। Determine the velocity with which balls are projected. अच्छा, मतलब आपको अगर मान लो इसकी इनिशियल वेलोसिटी you one है, इसकी इनिशियल वेलोसिटी you to है, तो आपसे पूछा है the velocity with which balls are projected. अच्छा यार, इसकी वेलोसिटी तो इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो होगी, क्यों? बॉल वन इज रिलीज्ड बोला है, पहली बॉल तो रिलीज कर दी गई है, तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। You to के बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता, मुझे नहीं पता, क्योंकि उसको ऊपर फेंकने के लिए कुछ इनिशियल वेलोसिटी देनी पड़ेगी। अगर इस बॉल को नीचे से ऊपर फेंकना है तो कुछ इनिशियल वेलोसिटी देनी पड़ेगी ना, तो you to की वैल्यू जीरो नहीं होगी, ठीक है, ओके। और पूछा है the velocity of each ball when they meet. अच्छा, यहां पर जो वेलोसिटी होगी, मान लीजिए ये वाली वेलोसिटी है, ये वेलोसिटी है we to, है ना, और ये वाली वेलोसिटी होगी we one, ये वेलोसिटी होगी we one. तो आपको we one we to क्या करना है, फाइंड आउट करना है। चलिए, तो अब हम क्या करेंगे, कॉमन सेंस यूज करेंगे। बिल्कुल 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 दिमाग ज्यादा नहीं लगाएंगे क्योंकि वैसे ही हमारे पास बहुत कम है। हमसे बोला है the velocity with which balls are projected, तो हम सीधे सीधे बोलेंगे कि you one क्या है, जीरो है। यहां हम बात करने वाले हैं बॉल वन की, यहां हम बात करेंगे बॉल टू की, यहां बात होगी बॉल वन की, यहां बात होगी बॉल टू की, यहां बात होगी बॉल टू की, ठीक है। तो बॉल वन के लिए इनिशियल वेलोसिटी हो गई है जीरो, फाइनल वेलोसिटी है we one, final velocity है we one, कब, टी टाइम में। कितने टाइम में, टी टाइम में। अच्छा एक बात बताओ, इस बॉल को यहां पहुंचना है, इस बॉल को यहां पहुंचना है, है ना, और उसने बोला है कि आधे डिस्टेंस पर ही मीट करे, मतलब अगर ये बॉल आधा डिस्टेंस ट्रेवल कर चुकी है तो इसको भी आधा ट्रेवल करना पड़ेगा। आई मेरी बात समझ में? अगर इनको आधे आधे डिस्टेंस पर मिलना है तो टाइम सेम होना चाहिए, एक ही टाइम पर पहुंचेंगी तभी तो मीट करेंगे ना भाई। अरे भैया, अगर मुझे पांच बजे किसी से मिलना है तो पांच बजे उसको भी तो मुझसे मिलने आना पड़ेगा ना, तभी तो हम कहलाएगा कि पांच बजे मिल रहे हैं। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर। तो अगर ये दोनों बॉलों को मिलना है हाफ हाफ वे, तो ऑब्वियसली बात है वो टी टाइम में ही मिलेंगे, ठीक है। तो दोनों के लिए टाइम क्या होने वाला है, टी होने वाला है। इसके लिए इनिशियल वेलोसिटी क्या है मुझे नहीं पता, वो मुझे निकालना है। We to क्या है वो मुझे नहीं पता, मुझे निकालना है। और क्या बोलते हैं, टी टाइम बाद निकालना है, टी टाइम में हम मीट करने वाले हैं, ठीक है। चलिए पहले बॉल वन की बात करेंगे। बॉल वन के लिए एस वन कितना है पहले मुझे बताओ, एस वन कितना है, कितना डिस्टेंस उसको ट्रेवल करके मिलना है, एल बाई टू, आधी डिस्टेंस पर मिलना है उसे, आधी डिस्टेंस पर मिलना है, तो मैं इसको बोल देता हूं एल बाई टू। क्या दिक्कत है आपको इस बात से? कोई नहीं। एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या होगी, एक्सेलरेशन की वैल्यू होगी जी साइन थीटा, अभी आपको मैंने लास्ट क्वेश्चन में समझाया।
हाँ कि ना? हाँ सर, बिल्कुल बढ़िया। तो आओ हम यहाँ पर लगाते हैं equation v square is equals to U square plus two A S. Value put करते हैं, वैल्यू पुट करते हैं। V की वैल्यू हमें नहीं पता है, ठीक है ना। इनिशियल वेलोसिटी है जीरो, इनिशियल वेलोसिटी है zero plus two times of g sine theta into S. अच्छा, तो v one square is equals to two times of g sine theta की वैल्यू क्या होगी? साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी? ये थीटा है, sine theta is perpendicular upon hypotenuse, perpendicular is h, hypotenuse is L, तो h बाय एल लिख दिया मैंने, साइन थीटा इंटू एस, तो ये हो जाएगा h by L into S, ठीक, ओके। अच्छा एक सेकंड, मैं इसको यहाँ से मिटा दूं क्या, क्योंकि मुझे जगह ज़रूरत पड़ेगी थोड़ी सी, है ना, उसको हम बाद में लिख लेंगे। आइए अब मैं यहाँ आ रहा हूँ, यहाँ सॉल्व कर रहा हूँ। देखो तो v1 कितना आ गया, v1 is equals to under root, under root, under root, under root. अच्छा s की वैल्यू कितनी है, एल बाई टू है क्या, s की वैल्यू है एल बाई टू, तो एल से एल कट गया, टू से टू कट गया, कितना आ गया, v1 की वैल्यू आ गई अंडर रूट जी एच। कितनी आ गई value, under root G S. इसको आप क्या करो भैया, डब्बे में बंद कर लो, कलर चेंज कर देता हूँ इसका, डब्बे में बंद कर दिया, रूट जी एच हो गया। चलिए बहुत बढ़िया। तो आप पहली वाली बॉल की फाइनल वेलोसिटी निकाल चुके हो जब वो टी टाइम बाद एल बाई टू डिस्टेंस तक आ गई होगी। कितने टाइम बाद, टी टाइम बाद। अरे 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 कितने टाइम बाद, टी टाइम बाद, ठीक है, टी टाइम बाद। इसको भी टी टाइम लग रहा है और इसको भी टी टाइम लग रहा है। ओके, अब बात करते हैं भैया कितने टाइम बाद, टाइम निकाल लेना यार, हम टाइम निकाल लें, यहां से यहां पहुंचने में टाइम कितना लगा फर्स्ट बॉल को, तो हम टाइम निकालते हैं for time calculation. For time, time के लिए हम क्या करेंगे, हमको फाइनल वेलोसिटी पता चल गई, इनिशियल हमको पता है, एक्सेलरेशन हमें पता है, हम टाइम निकाल लेंगे। तो v1 is equals to U one plus A T निकाल लूँ, लगा दूँ, हाँ सर, तो जाएगा v1 is equals to U one plus g sine theta को मैं एच बाय एल लिख लूँ सीधा सीधा, हाँ सर लिख लो, ये हो जाएगा टी। चलो तो v1 is equals to zero plus g into h by L into T. V one की वैल्यू कितनी आई है, under root two G H, under root G H, sorry, under root G H is equals to G H into T upon L. आपको टी की वैल्यू निकालनी है, मतलब ये जी एच नीचे चला जाएगा, जी एच नीचे चला जाएगा, जी एच की पावर है वन, ऊपर जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा। आई मेरी बात समझ में? नहीं सर नहीं समझ में आई, करके बताओ। ओके चलो करके बता देता हूँ। अंडर रूट जी एच और नीचे आ जाएगा क्या, जी एच, जी एच की पावर कितनी है, वन है, ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा एल, आप टी की वैल्यू निकाल लोगे। अब देखो जी एच की पावर वन है, ये ऊपर जाएगा तो जी एच की पावर माइनस वन हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं, इसकी पावर वन बाई टू है, उसकी पावर माइनस वन है तो माइनस वन बाई टू बचेगा, ठीक है। तो एल इंटू जी एच की पावर माइनस वन बाई टू बचेगा इज इक्वल टू टी। तो यहां से टी कितना आ गया, टी आ गया आपका L upon under root G H, L upon under root G H, L upon under root G H. Clear है? हाँ सर क्लियर है।
क्लियर? बहुत बढ़िया। तो अब आपके पास टाइम भी आ गया है, आपके पास वेलोसिटी भी आ गई है, फाइनल वेलोसिटी इस फर्स्ट बॉल की, जो कि टी टाइम बाद एल बाय टू डिस्टेंस करके दूसरी बॉल से मिल रही है। अच्छा, इसी टी टाइम के बाद ये बॉल भी ऊपर आ रही है, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? हाँ सर समझ रहे हो। तो हम इस टी की वैल्यू दूसरी वाली बॉल के लिए भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये दूसरी वाली बॉल भी टी टाइम में ही हाफ डिस्टेंस ट्रेवल करके मीट कर रही है पहली बॉल से। ठीक है सर, पहले उसके हमको क्या फाइंड आउट करना है, we to find out करना है। पहले उसके क्या फाइंड आउट करना है, we to find out करना है। तो मैं पूरी जगह का यूज करूंगा, कुछ भी जाने नहीं दूंगा। तो मैं बोल रहा हूं कि we to की वैल्यू मुझे नहीं पता, you to की वैल्यू भी मुझे नहीं पता, मुझे एक्सेलरेशन पता है। अब ऊपर की तरफ बॉल जा रही है तो acceleration minus g sine theta हो जाएगा, ये मानते हो कि नहीं मानते? हाँ सर मानते हैं। और जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो एल बाय टू होगा, ठीक है ना। एल बाय टू होगा कि माइनस एल बाय टू होगा? Sir minus L by two होगा। चलो ये भी ले लो माइनस एल बाय टू इस डायरेक्शन में। चलो आओ निकालते हैं, हम निकालते हैं, हम लगाते हैं equation v two square is equal to u two square plus two a s, ठीक है ओके। तो we to square हमको निकालना है, you to square हमें नहीं पता है, वो भी हमें निकालना है, plus two times of a की वैल्यू माइनस कर देता हूं इसको, plus two times of minus g sine theta, minus g sine theta, और एस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस एल बाई टू। तो ये माइनस माइनस मिलके क्या बन जाएगा भाई, प्लस बन जाएगा। समझ में आ गई बात? हाँ सर। तो v two square is equal to u two square plus two times of g sine theta, minus minus plus हो गया भाई, g sine theta, g sine theta को आप क्या लिख सकते हो, एच बाय एल लिख सकते हो। ये कितना हो गया, एल बाय टू। तो ये एल से ये एल कट गया, टू से ये टू कट गया, क्या बचा, v two square is equal to u two square plus g h, यही बचा क्या? हाँ। तो इसको क्या करो, बंद कर लो एक डब्बे में, इसको कर लो बंद। एक पतला डब्बा बना लूं क्या मैं, एक पतला डब्बा बना लेता हूं क्योंकि ये बहुत मोटा डब्बा है, हमारी काम की चीज जो है वो उसके अंदर छुप रही है। ये डब्बा सही रहेगा क्या? बिल्कुल सही है सर, ये डब्बा बिल्कुल सही है, कुछ भी नहीं कट रहा है। तो v two square is equal to u two square plus g h आ गया। हाँ, लेकिन हमको तो we to की वैल्यू चाहिए ना, we to की वैल्यू मिली कहाँ? हाँ यार नहीं मिली। हमारे पास क्या क्या अननोन है, एक we to unknown है और एक you to unknown है, तो आपको दो इक्वेशन की जरूरत पड़ेगी ना। ये तो आपने पहले एक ही इक्वेशन निकाली है, दो अननोन है तो दो इक्वेशन की जरूरत पड़ेगी। तो अब हमारे पास एक दूसरी इक्वेशन भी है जिससे हम टाइम निकाल सकते हैं। नहीं अरे भाई, time v is equal to u plus a t, ये वाली इक्वेशन, इसमें मैं t की वैल्यू ये वाली पुट कर दूंगा उधर, तो शायद आंसर आ जाए। ठीक है, तो चलो आगे करते हैं इसको सॉल्व। मैं अब सेकंड वाली बॉल के लिए इक्वेशन लगा रहा हूं, सेकंड बॉल के लिए कर रहा हूं मैं जो कर रहा हूं। तो v is equal to u plus a t लगाया मैंने, जिसमें v की वैल्यू क्या है, v2 है, u की वैल्यू u2 है, प्लस a की वैल्यू क्या है, minus g sine theta, a की वैल्यू क्या है, minus g sine theta into t की वैल्यू क्या है, l upon root g h, यही है क्या बताओ, t की value l upon root g h है क्या, t की value l upon root g h है। वेरी गुड, वेरी गुड भाई, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया।
पक्का? हाँ सर पक्का। तो हम बात करते हैं v2 is equals to u2 minus g sine theta की वैल्यू कितनी आ जाएगी, h by L into L by root g h, ये L से ये L कट गया, ठीक है। तो ये कितना बचा, v2 is equals to u2 minus g h upon root g h. अब देखो आप रूट जी एच ऊपर जाएगा, माइनस वन बाई टू हो जाएगी, इसकी पावर ऊपर वन है तो कितना बचेगा, रूट जी एच। तो v2 is equals to u two minus root g h. समझे कि नहीं समझे? We to की वैल्यू आ गई है u two minus root g h, और यहां पर we to की आप वैल्यू देखिए, we to square की वैल्यू है u two square plus g h. इसको आप बोल दो इक्वेशन नंबर वन, है ना, इसको इक्वेशन नंबर वन बोल दो, इसको इक्वेशन नंबर टू बोल दो, इसको इक्वेशन नंबर टू बोल दो। अब ये थोड़ा सा काम आपके ऊपर मैं डाल रहा हूं कि इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू को आपको सॉल्व करना है। By solve, after solving equation number one and two, after solving, after solving equation one and equation two, अब आप सोच रहे होंगे नीचे क्या देखा सर ने, नीचे कुछ रखा था, मुझे लगा पैर ना लग जाए स्पेशली देखा मैंने। हाँ, after solving equation number one and equation number two हमको क्या मिलता है, हमको you to की वैल्यू मिलती है रूट जी के बराबर, जी एच के बराबर, और we to की वैल्यू हमको मिल जाती है जीरो। इसका क्या मतलब है? इसका एक ही मतलब है कि जब आपकी दूसरी बॉल जाकर टी टाइम बाद मिलेगी पहली बॉल से एल बाई टू का डिस्टेंस ट्रैवल करके, L by two L by two का डिस्टेंस ट्रैवल करके, तो यहाँ पर जो वेलोसिटी है we to, ये वाली जो वेलोसिटी है we to, ये क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। सॉरी सॉरी सॉरी, ये वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ये वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। और ये वेलोसिटी क्या हो जाएगी, वी वन की वैल्यू हमने निकाली थी, कहाँ गई वी वन की वैल्यू, रूट जी एच, कितनी हो जाएगी, रूट जी एच। खत्म। चलो ये दो अच्छे क्वेश्चन हमने कर लिए हैं, अच्छे लेवल के कर लिए हैं। इसी के साथ आपका लेक्चर होता है खत्म। आपको पता है Magnet Brains की अपनी वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम नाम से, जिसको आप जब जाकर गूगल पे टाइप करोगे तो ये ये वेब पेज आपके सामने आएगा, जहां पर जाकर आप उतने ही खुश हो जाओगे जितना कि ये बच्चा खुश है। यहाँ पर जितना कंटेंट आपको यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया गया है, वही कंटेंट यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रॉपरली अरेंज कर कर दे दिया गया है। मान लीजिए आप NEET के स्टूडेंट हैं, आप NEET पर जाकर जैसे ही क्लिक करेंगे तो NEET पर जो भी आपको लेक्चर्स दिए गए हैं, जो भी कंटेंट आपको प्रोवाइडेड है, चाहे वो रितिका मैम का हो चाहे मेरा हो, वो आपको यहाँ पर प्रॉपरली अरेंज दे दिया गया है। अब आपका मन करेगा कि चलो फिजिक्स पढ़ के देखते हो, तो जैसे ही आप फिजिक्स पर क्लिक करोगे तो मेरे पढ़ाए हुए सारे के सारे लेक्चर लाइन बाय लाइन यहाँ पर अरेंज कर दिए गए हैं, है ना। जैसे पहले लेक्चर है, फिर उसकी डीपीपी है, फिर डीपीपी का सोल्यूशन है। जैसे ही आप लेक्चर को खोलोगे तो मैं आपको ऐसे पढ़ाता हुआ यहाँ पर दिख जाऊंगा, है ना। हमारी आइडियोलॉजी है कि हम कंप्लीटली फ्री एजुकेशन देने में बिलीव करते हैं, और फ्री का मतलब ये नहीं है कि कंटेंट से कॉम्प्रोमाइज़ किया गया हो। कंटेंट एकदम टॉप नॉच आपको प्रोवाइड किया जाता है। बदले में हम भी थोड़ा सा प्यार, थोड़ा सपोर्ट आपसे चाहते हैं, और वो आप हमें कैसे दे सकते हैं, हमारे वीडियोस को लाइक करके, channel Magnet Brains IIT JEE NEET को सब्सक्राइब करके, और जितना ज़्यादा हो सके वीडियोस को आपकी तरह शेयर करके, और अपने दोस्तों को ये बता के कि जो चैनल Magnet Brains आपकी क्लास फर्स्ट से क्लास ट्वेल्थ तक फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन देकर मदद करता हुआ आया है, वो अब आपकी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी भी करवा रहा है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। तो चलिए मिलते हैं इसी मैसेज के साथ नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक सावधान रहिए, सतर्क रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much.